Hello friends, welcome to Alpana's cooking style. Christmas आ रहा है, हर कोई केक खाते हैं इस टाइम पे। मार्केट में भी वैरायटी टाइप्स की केक मिलता है, fruit cakes, chocolate cake, marble cake, vanilla cake, और लोग घर पे भी बनाते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना इस बार कुछ स्पेशल यूनिक बना लेते हैं। तो मैंने इस बार बनाया मलाई केक। ये देखने में भी जितना अच्छा है, खाने में भी उतना ही डिलीशियस। हमने बहुत ही सिंपल एंड इजी स्टेप में बनाया बिना अंडा के ये मलाई केक। सो फॉलो कीजिए कैसे बनाया। मलाई के लिए मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया। इसे हाई फ्लेम में हम उबालाने के लिए रख दिया। जब उबलने लगे तब ये फ्लेम को मीडियम टू हाई फ्लेम में रखकर इसे हमें रिड्यूस करना है। ये एक लीटर को रिड्यूस करके हमें हाफ लीटर बनाना है। जब दूध बॉईल होने लगे इसे कंटिन्यू काट से चलाते जाना है, नहीं तो पैन के नीचे जमने का चांसेस रहेगा। कुछ टाइम बॉईल होने के बाद आप डाल देंगे चार टेबलस्पून चीनी। चीनी डाल के अच्छे से मिला लेंगे। इसी टाइम पे दूध पे बहुत ही जल्दी मलाई जमने लगते हैं, तो कंटिन्यू इसे काट से चलाते जाना है ताकि तलबे पे मलाई ना जमे। और साइड से जो मलाई जमते हैं उसे भी हम काटसी से दूध के साथ मिलाते जाएंगे। और आप डाल देंगे इलायची के पाउडर। मैंने यहाँ पे चार पांच इलायची के दाना पाउडर कर लिया और ये भी अच्छे से मिला लेंगे। और थोड़ी देर बॉईल करने के बाद रेडी हो जाएगा ये मलाई। देखिए रेडी हो गया मलाई। अभी गैस ऑफ कर देते हैं। अभी थोड़ा सा लिक्विड दिख रहा है, लेकिन ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा। अभी इसे एक साइड में ढककर रख देते हैं। केक की बैटर बनाने के लिए मैंने एक कप मैदा लिया, एक teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda और हाफ कप पाउडर चीनी। ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अभी इसमें डालेंगे वन थर्ड कप रिफाइंड ऑयल और वन थर्ड कप दही। ये दही रूम टेम्परेचर का ही है, आप फ्रिज की दही मत लीजिए। ये दोनों अच्छी तरह हम थोड़ा से फेंट लेते हैं। इसके बाद ऐड करेंगे दूध। यहाँ पे मैंने हाफ कप दूध लिया।
ये हमने हाफ कप से कम दूध डाल के इसे मिक्स कर लिया और इसे अच्छी तरह मिक्स करते हुए एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। एक बात का ध्यान रखना है, इसमें कोई लम्स ना रहे। ये बैटर रेडी है, आप इसे बेक करेंगे। यहाँ एक रोटी का तवा पे रेत मतलब सैंड रख दिया और इसमें एक बर्तन बैठा के इसे प्री हीट करना है। इसे हम पाँच मिनट हाई फ्लेम पे इसे गर्म करेंगे। जब तक वो बर्तन गर्म होता है तब तक एक केक टिन को तेल से ब्रश कर लेते हैं अच्छी तरह। आप इसमें बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें बैटर डालेंगे। बैटर डाल के एक केक टिन को थोड़ा टैप कर लेते हैं ताकि अच्छी तरह सेट हो जाए। आपका पास अगर मोटा तलवे वाला कोई बर्तन हो या कढ़ाई हो तो तवा पे रेत डालने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ये बर्तन बैठा सकते हो। लेकिन मेरा ये बर्तन का तलवे थोड़ा सा पतला है, इसलिए मैंने ये प्रोसेस अपनाया। और इसमें इस तरह एक स्टैंड रख के इसमें केक टिन बैठाना है। मेरा ये बर्तन केक टिन का बराबर नाप की है, इसलिए मैंने कोई स्टैंड यूज़ नहीं किया, डायरेक्ट एक केक टिन बैठा दिया। अब इसे ढककर बेक होने देंगे 35 से 40 मिनट तक स्लो फ्लेम पे। ये केक प्रॉपरली बेक हो गया। देखिए कलर कितना अच्छा बना और साइड से भी थोड़ा लूज दिख रहा है। फिर भी मैंने एक टूथपिक डाल के चेक कर लेते हैं। टूथपिक एकदम क्लीन आ गया। एक केक बेक होने में मुझे 45 मिनट्स टाइम लगा। ये पैन की थिकनेस और गैस की फ्लेम पे डिपेंड करता है, सो सबकी सेम टाइम लागे ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप आधा घंटा बाद से ज़रूर इसे चेक करते रहना। एक केक को आप ठंडा होने देते हैं। केक थोड़ा ठंडा हो गया। अब एक फॉर्क से ये चारों तरफ होल बना देते हैं और इसमें मलाई कोट करेंगे। मलाई हमेशा हल्का से गर्म होना चाहिए। ये मलाई हम पोर कर देते हैं केक के ऊपर और इसके ऊपर डाल देंगे काटी हुई कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता पतला करके काट लिया था। अब इस केक को हम फ्रिज में आधा घंटा के लिए जमने देंगे ताकि ये मलाई अंदर तक पहुँचे। रेडी हो गया malai cake. आप ज़रूर इसे एक बार घर पर ट्राई कीजिए और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। आप सब खुश रहिए। Take care, bye.